हेलो एवरीवन, मेरा नाम Dr.Syed Nazeeb Ulla है। मैं एक एमएस जनरल सर्जन हूँ और चीफ एनोरेक्टल सर्जन हूँ at the anus and rectum clinic के complete ayurvedic surgical centre, Jubilee Hills, Hyderabad. आ, बहुत लोग, बहुत पेशेंट्स हम लोगों को बार बार पूछते रहते हैं कि पाइल्स का सर्जरी एक बार करे बाद फिर से आता क्या सर, फिर से आने के चांसेस है क्या सर, और एक बार पाइल्स का सर्जरी होने के बाद मोशन को रोकने का जो भी कैपेसिटी है वो चले जाता, ऐसा बहुत लोग हम लोग को बार बार पूछते रहते हैं। फिर इसमें कितनी सच्चाई है इस विषय पे आज हम लोग बात करेंगे। पाइल्स सर्जरी जिसको भी ए, हो रही है, हो, हो गई है, उनमें मेन क्या रहता है, पाइल्स का मतलब क्या है, जो मलद्वार के पास रहने वाले ब्लड वेसल्स जो भी फूलकर बाहर आ जाते हैं उसको हम लोग पाइल्स बोलते रहते हैं। जो भी पाइल्स सर्जरी में क्या करते हैं, जो भी ये ब्लड वेसल्स जो भी फूलकर बाहर आ गए उनको हम लोग निकाल देते रहते हैं। ये निकालने के तरीके बहुत किस्म के हैं, जैसे हेमोराइडेक्टमी, जैसे लेज़र एब्लेशन, जैसे D G H A L, H A L, ऐसे बहुत तरह के डिफरेंट डिफरेंट ट्रीटमेंट प्रोसीजर है। इवन आयुर्वेदा में भी क्षारसूत्रा, क्षारकर्मा ट्रीटमेंट, अग्निकर्मा ट्रीटमेंट, ऐसे बहुत तरीके के ट्रीटमेंट प्रोसीजर्स है। फिर जब भी सर्जरी हो रहा है, किसी भी सर्जरी, क्षारसूत्रा या हेमोराइडेक्टमी या दूसरे अलग-अलग तरीके के ट्रीटमेंट, इसमें क्या रहता है, जो भी प्रोलैप्स्ड मासेस है, जो भी ब्लड वेसल्स जो भी फूलकर बाहर आ गए उनको हम लोग निकाल देते हैं। ये निकालने के वक्त नॉर्मली प्रॉपर डिसेक्शन की बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये प्रॉपरली एनल कुशन्स को कम्प्लीटली रिमूव करना, करने के वजह से क्या रहता है, आपको पाइल से आपको कम्प्लीटली रिलीव होने के चांसेस है। कभी-कभी जब भी हेमोराइडेक्टमी ऐसा करते वक्त कभी-कभी वहाँ कर पाइल्स के साथ में मजल्स को इन्वॉल्व करना, ऐसा करने की वजह से क्या रहता है, पेन बढ़ना, पोस्ट ऑपरेटिव सर्जरी के बाद पेन ज़्यादा रहना, थोड़ा जो भी घाव है बहुत देर से हील होना, ऐसा होने के चांसेस है। फिर नॉर्मली क्या रहता है, प्राइमरी पाइल्स बोलते हैं हम लोग, थ्री सेवन इलेवन ओ क्लाक, ये तकरीबन जो भी सर्जरी को पहली बार सर्जरी हो रहा उनको three seven eleven o'clock maximum पेशेंटों में पाइल्स ये पोजीशन में रहता है।
तो थ्री सेवन इलेवन ओ क्लाक में मैक्सिमम रहता है, उसको हम लोग रिमूव कर देते हैं। लेकिन एनल केनाल में जो भी मलद्वार है थ्री सेवन इलेवन के दूसरे जगह जो भी है वन टू फाइव सेवन ये क, ये प्लेसेस में भी एनल कुशन्स नॉर्मल कुशन्स वैसे ही रहते हैं। सर्जरी करने के बाद जो लोगों को थ्री सेवन इलेवन जो भी नॉर्मल जहाँ पर भी था पाइल्स उसको निकाल दिए, बाकी की जगह नॉर्मल रहता है। इन लोग जब भी सर्जरी होने के बाद भी कॉन्स्टिपेशन को कंटिन्यू रह रहा है, वो लोग प्रॉपर डाइट या फिजिकल एक्टिविटी या स्लीप डिस्टर्बेंसेस कम्प्लीटली रह रहे हैं उन लोगों में, और ये लोग ज़्यादा लॉन्ग ड्राइव्स कर रहे हैं, लॉन्ग ट्रैवलिंग कर रहे हैं, अनइवन रोड्स पे ज़्यादा फिर रहे हैं, बाइक राइड ज़्यादा कर रहे हैं। इन लोगों में क्या होता, फिर से मोशन जो भी स्टूल है हार्ड आकर जो भी नॉर्मल एनल कुशन है उस पर फिर से प्रेशर गिरकर फिर से वहाँ पर पाइल्स आने के चांसेस है। सो, एक बार सर्जरी होने के बाद फिर से पाइल आने के चांसेस है, लेकिन जहाँ पर सर्जरी करे वहाँ पर आने के चांसेस हंड्रेड परसेंट नहीं है, क्योंकि वहाँ के जो भी ब्लड वेसल है, जो भी एनल म्यूकोसा है, वो कम्प्लीटली रिमूव कर रिमूव हो जाता सर्जरी में, लेकिन बा, बाकी के प्लेस में नॉर्मल टिश्यू रहता, उस पर प्रेशर आप फिर से आपका irregular diet, irregular sleep, irregular physical activity फिर से रहे तो कॉन्स्टिपेशन आकर मलद्वार के ऊपर प्रेशर गिरकर वो नॉर्मल एनल कुशन पे भी प्रेशर गिर के आपको पाइल्स जैसे प्रॉब्लम आने के चांसेस है। तो ये ये है पाइल सर्जरी के बाद फिर से आपको पाइल्स आते या नहीं आते इसके बारे में सच्चाई। फिर से पाइल सर्जरी के बाद मोशन रोकने का जो भी कैपेसिटी है चले जाता है, ऐसा बहुत लोग बोलते रहते हैं, लेकिन पाइल सर्जरी में या फिस्टुला सर्जरी में भी ऐसा होने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि आपको मोशन रोकने का कैपेसिटी है वो आपको मोशन के एंडिंग पे आपको एनोरेक्टल रिंग रहता, वो उसको डैमेज हुआ तो ही आपको ऐसा प्रॉब्लम होने के चांसेस है। जो भी स्पिंक्टर है, स्पिंक्टर को बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ, नाइन्टी एटी टू नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा डैमेज हुआ तो जब आपको ऐसा होने के चांसेस है। लेकिन पाइल सर्जरी में ये सब डैमेज होने के चांसेस बहुत ज़ीरो है, इसलिए पाइल सर्जरी के बाद मोशन होल्डिंग कैपेसिटी ऐसा जाने के चांसेस 99% नहीं है। इवन फिस्टुला में भी हाई एनल फिस्टुला है, जब जब भी ऐसे कंडीशन में अलग तरीके से सर्जरी कर कर जो मोशन होल्डिंग कैपेसिटी है उसको सेव करने के चांसेस रहते हैं। सो, ये सब गलत है। आपको जब भी मलद्वार पे प्रॉब्लम है या पाइल सर्जरी आप करने को जा रहे हैं, एक स्पेशलिस्ट को मिलने की ज़रूरत है। स्पेशलिस्ट ही आपको इसके बारे में कम्प्लीटली एक्सप्लेन करके सेफ से सेफ तरीके से आपको सर्जरी कर सकते हैं। And thank you so much.